हाई अबरिबन वेल्कम बैक तो मैं चैनल कैसे हो आप सर्व तो कैसे यहां पर में डर्मिस्टिक की सब्जी बनाएं जो इसको सरचन भी बोलते हैं तो यह सब्जी मतलब जो है यह बहुत ही टेस्टी और यम्मी होता है यह बीपी सुगर वालों के लिए बहुत ही ज्यादा प्यास लीए तो चलिए मैं कैसे बनाई हो मैं वह दिखाती हूं आप लोगों तो यह मैं कीचन में आ गई हूं यह है डर्मिस्टिक और इसमें मैंने आलूबी एड़ कर लिया है तो मैंने इसे उपर से छिल लिया है पानी में थोड़ी जरी के लिए इसे फूल ले दी थी इसके ले एक अगर चुह होते हैं वरना वह सब्जी आपका ठीका निगाए मरेगा तो यहां प्यास ली हूंँ अद्रक लहसल हरी मिज्ड समाटर और सरसोर है और यहां पर मैंने आपशालिय में सब्रय दाल लिया है और यहां पे मैं रड़ाई करूँगी इसे अदल ब्र बेक साउंड जो भी आएगा इंग्नौर किज़ेगा गैस क्योंकि मैं पीछे वाले रूम में बैठी हूं तो इसमें में सारा मसाला एड़ कर लूंगी जो भी यह और हां चावल पर खाना था तो ऐसे बना सकते हो ग्रेवी वाला रोटी पर भी ग्रेवी वाला सुखा वाल अ और लाइक भी कर दीजेगा तो प्लीज मेरे वीडियो को कम से कम चार मिनट तक वाच कीजिए आप लोग एक मिनट वाच करके और कमेंट कर देते हो तो वह स्पैम में चला जाता है मैसेज प्लीज ऐसा मत कीजिए बहुत लोगों का मैसेज मेरे स्पैम मैं है मुझे दिच तो यहां पर देखिए मैंने यह सारा सुखा मसाला धनिया और हल्दी नमक लाल बेंच में डाल ली हूं थोरसा सब्जी मसाला भी मैं एड़ की हूं इसमें और मसाला में फ्राइक कर रहे थी साथ में मैंने उपर से टमाटर भी डाल दिया है क्योंकि मुझे ज्यादा है सबजी और की सबजियों में बैंगन में इनस पे मुझे ज़्यादा पसंद इसमें वैंगन की सब्सक्राइव के देखू आप उपर से डाल सकते हैं कि यह बनाटर बनेंगा तो यह तो मैए मसाला फ्राइव गया है पाँच मिनट या दस मिनट तक उसके बाद यह सारा डालिएगा उसके फिर से इसे पाँच मिनट फ्राई किजिएगा तभी अच्छे सी देखिए होगा देखिए मैंने फ्राई कर लिया है कलर भी चेंज हो चुका है अब मैं पानी एड करूंगी तो पानी आप अपने सब्जी बनके रेडी हो गई है गैस कैसा लगा आप लोग को आप लोगों से जरूर किजिएगा मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा प्लीज और थाइंक्यू फॉर वाचिंग गाइस मेरे वीडियो को फुल वाच करना देख्रों मैं गैस बनके हो गई है बिलकुल